नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। बॉलीवुड एक्टर विवेक ओबेरॉय के साथ लगभग डेढ़ करोड़ रुपए की ठगी हुई है। एक्टर ने अपने अकाउंटेंट देवेन बफना के जरिए अपने ही business पार्टनर संजय शाह, नंदिता शाह और राधिका नंदा पर केस दर्ज कराया है। एक्टर का आरोप है कि उनके तीनों पार्टनर्स ने उनसे फिल्म बनाने और इवेंट ऑर्गेनाइज करने वाली कंपनी में इन्वेस्ट करने के नाम पर डेढ़ करोड़ रुपए लिए थे, पर इन पैसों को अपने पर्सनल यूज़ में इन्वेस्ट कर लिया। अब मुंबई की एमआईडीसी पुलिस इस मामले में जांच कर रही है। बुधवार को एक्टर के सीए देवेन ने तीन लोगों के खिलाफ अंधेरी ईस्ट स्थित एमआईडीसी पुलिस स्टेशन में केस दर्ज कराया है। देवन ने अपने स्टेटमेंट में कहा, विवेक की फैमिली में 2017 में ओबेरॉय ऑर्गेनिक्स नाम से कंपनी शुरू की थी। चूँकि यह बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही थी, इसलिए उन्होंने पहले तीन लोगों जो अब आरोपी हैं को फर्म में पार्टनर के रूप में लाने का फैसला किया। इसके बाद विवेक ने इस business को डिसॉल्व करके इसे ऑनदिता एंटरटेनमेंट के नाम से एक इवेंट business में बदल दिया। दोनों पार्टीज के बीच यह डील जुलाई 2020 में हुई थी। रिपोर्ट के मुताबिक कुछ समय पहले एक्टर ने अपने तैंतीस दशमलव तैंतीस शेयर ओबेरॉय मेगा एंटरटेनमेंट को ट्रांसफ़र कर दिए थे, जो उनकी अपनी कंपनी है। कथित तौर पर इस जॉइंट वेंचर का day to day work Sanjay Shah और राधिका नंदा द्वारा संभाला जाना था। एक एमआईडीसी पुलिस ऑफिस ने अपने बयान में कहा, ओबेरॉय को अप्रैल 2022 में एक एम्प्लॉय के जरिए वेंचर में चल रही इस धोखाधड़ी के बारे में पता चला। इसके बाद इस मामले को सुलझाने के लिए उन्होंने सीए बाफना की मदद ली। मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि संजय ने अपने पर्सनल यूज से इन पैसों का गलत इस्तेमाल किया। उन्होंने इसे अपनी मां नंदिता के लाइफ इंश्योरेंस का भुगतान किया। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।